Welcome back to my channel again, Cyberbug Cybersecure. We are finding bugs, that's why we are cyberbugs. तो आपने एक नए vulnerability के बारे में बात सुना होगा जो मार्केट में नया नया आया है, जिसको हम लोग कहते हैं XZ attack. तो बेसिकली ये XZ attack है क्या? अब देखा जाए तो पोस्टग्रे SQL में XZ utilities जो है वो एक मेंटेनर का काम करती है, ठीक है, डेटाबेस को मेंटेन करने के लिए। तो ये जो XZ attack है बेसिकली ये एज एन बैकडोर अटैक माना गया है, ताकि आप जब भी किसी भी सिस्टम को एक्सेस ले तब आप उसको री एक्सेस ले सकते हो उस पर्टिकुलर बैकडोर से। ओके, अब ये जो XZ utils है ये बेसिकली एक लिनक्स की ही लाइब्रेरी है, और ये बैकडोर क्या करता है, ये बैकडोर आपके SSH यानी सिक्योर शेल उसके ऑथेंटिकेशन को बाईपास करने में काम आता है। ओके, तो अभी इतना सारा इन्वेस्टिगेट हो चुका है XZ attack के बारे में कि ये जो अटैक है इससे आपका जो सर्वर है वो इजीली कॉम्प्रोमाइज हो सकता है वाया SSH। ठीक है, अब किसको SSH नहीं पता तो SSH एक प्रकार से सिक्योर शेल है जिससे आप पूरा के पूरा सिस्टम को कंट्रोल कर सकते हो, उसके टर्मिनल को, उसके शेल को एक्सेस कर सकते हो। अब ये जो XZ attack है ये बेसिकली एक vulnerability मानी गई है, ठीक है, जो C V E two zero two four three zero nine four इसका कोड है, अगर आप चाहो तो देख सकते हो। तो ये जो vulnerability है ये बेसिकली आप कह सकते हो जीरो डे अटैक हो गया, ठीक है, क्योंकि ये vulnerabilities को 2021 से टारगेट किया गया था और आई थिंक रिसेंटली ही फिर उस पर अटैक किया गया। ओके, तो ये जो अटैक है इससे आपका जो सिस्टम है, ठीक है, वो सारा का सारा हैक हो सकता है वाया SSH के ऑथेंटिकेशन को बाईपास करके। ओके, तो ये जो XZ attack है वो जैसे मैंने बोला था आपको C V E two zero two four three zero nine four, ठीक है, जो एक बेसिकली आपका सप्लाई चेन में काम आता था, जो जैसे मैंने आपको बताया एक मेंटेनर की तरह था। तो अभी हम लोग देखते हैं कि टोटल ऑल ओवर इसका ओवरव्यू क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसके स्कोर के बारे में बात करते हैं। तो जो इसका C V S S score है वो सबसे हाई दिया हुआ है, ठीक है, इसका स्कोर है 10, और जो 10 स्कोर होता है वो ऑलमोस्ट आपके हाई और क्रिटिकल vulnerability पे होता है, ठीक है। और ये जो vulnerability है ये vulnerability मिली थी सप्लाई चेन में XZ util library जो प्रेजेंट होता है आपके लिनक्स में, और इसके मदद से SSH को ऑथेंटिकेट किया गया ताकि आपके सिस्टम का एक्सेस ले सके।
ठीक है, अब अगर मैं आपको दिखाऊं SSH कैसे होता है, ठीक है, तो अगर आपने मेरे पहले वाले वीडियोस में देखा होगा तो मैंने कई बार आपको nmap का कमांड दिखाया है। तो जैसे कि nmap का ही एक टूल है nmap.org, मैं इसको ही सर्च करता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी एक मे बी SSH का पोर्ट ओपन है, जहाँ से आप पर्टिकुलर सर्वर को कम्युनिकेट कर सकते हो, उसके शेल को एक्सेस कर सकते हो। ओके, हालांकि इसका यूज़र नेम पासवर्ड हमें नहीं पता है, लेकिन जो vulnerabilities निकाल के दी हुई है उसके मदद से SSH को बाईपास किया जा सकता है। ठीक है, तो देखते हैं। वैसे तो यहाँ पे स्कैन हो रहा है, हाँ ये देखो, ये आपका रिजल्ट आ गया, ये आपका SSH हो गया। ठीक है, अब जैसे कि अगर मैं रैंडम कोई भी कनेक्शन यहाँ पे लेता हूँ, रूट एट द रेट और इसकी आईपी एड्रेस ये रही। ठीक है, मुझे पासवर्ड नहीं पता, लेकिन अगर मुझे पासवर्ड पता होता तो मैं इस पर्टिकुलर एक्सेस SSH को एक्सेस कर सकता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैं SSH को एक्सेस नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन जो vulnerabilities अभी देखने में आई है वो इस पर्टिकुलर SSH के ऑथेंटिकेशन को बाईपास कर सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं इसके CVSS स्कोर। तो सिंपल मैं चला जाता हूँ ब्रेव पे या क्रोम पे, जो भी आप कहो। ठीक है, यहाँ पे हम लोग डालते हैं CVE two zero two four three zero nine four three zero nine four, ये अपनी CVE डिटेल है। और यहाँ पे मैं देखूंगा, ये देखो हर जगह आपको XZ attack ही दिखेगा related this particular CVE। ठीक है, तो देखते हैं कि और कोई है क्या। वैसे ये ऑफिशियल CVE में डाला गया है अब तक, रैपिड सेवन ने भी इसको दिया हुआ है, लेकिन ऑफिशियल CVE तो मुझे यहाँ पे नहीं दिख रहा कहीं पे भी। ठीक है, आई थिंक अभी तक कि ये ऑफिशियल CVE के वेबसाइट में आने का है। हाँ, अभी तक के ऑफिशियल CVE में आने का है ये। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको पूरी vulnerability का इंफॉर्मेशन जैसे मैंने आपको बताया था। ठीक है, upstream tarball of XZ starting with version 5.6.0। ठीक है, तो अभी इसका जो वर्जन है जो वल्नरेबल है 5.6.0 vulnerability है, मतलब जो वल्नरेबल है, ठीक है, इसके ऊपर vulnerability मिली हुई है। ठीक है, अब यहाँ पे टोटल इसका स्कोर जो है क्रिटिकल दिया हुआ है। ठीक है, 10.0 इसका स्कोर दिया हुआ है, इसका CVSS स्कोर। ठीक है, अब CVE का मतलब ही होता है आपका कॉमन vulnerability डिटेल्स। ओके, तो ये बेसिकली NIST ने अभी तक का इस vulnerability को CVE में डाला हुआ है, लेकिन अब तक के इसके ऑफिशियल साइट में आने का है CVE के, तो मे बी हो सकता है कि आने वाले दिनों में आ सकता है। ठीक है, तो जो भी कंपनीज लाइब्रेरीज XZ utilities use कर रही है जिसका वर्जन 5.6.0 है, या तो फिलहाल उस लाइब्रेरीज को यूज़ करना बंद कर दो जब तक इसका पैच नहीं आता, ठीक है। अब सबसे पहले तो मैं ये कंफर्म कर लेता हूँ कि XZ utils का करंट वर्जन क्या है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि इसके जो पुराने वर्जन्स हैं उस पर vulnerability आया हो रादर देन नए वर्जन पे, तो एक बार इसे कंफर्म करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आ, ठीक है, यस 5.0 ऑनवर्ड्स इसका जो मेन वर्जन है वो करंट वर्जन ही है जिस पे vulnerabilities आई है, तो मे बी इसका जो पैच है वो जल्दी आ जाएगा। तो अभी फ़िलहाल अगर आप चाहो तो उसको आप बंद कर सकते हो जब तक कि इसका पैच नहीं आता, ठीक है। और एक बार इसका पैच आ गया तो फिर आपको इसको यूज़ करने की कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो आई होप आपको मेरी इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए like share and subscribe Cyberbug Cybersecure. मिलते हैं अगले वीडियो में।